हेलो स्टूडेंट्स आइए स्टार्ट करते हैं स्ट्रिंग प्रॉपर्टीज पाइथन में string property immutability concatenation replication inclusion ये चार प्रॉपर्टीज हम डिस्कस करेंगे स्ट्रिंग की। सबसे पहली इम्यूटेबिलिटी इम्यूटेबिलिटी का मीन है कि स्ट्रिंग को चेंज नहीं किया जा सकता। यहाँ पे ए स्ट्रिंग ली है ए ज़ीरो पोजीशन पे हम टी रखना चाहते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है। ये हमने पहले सेशन में भी डिस्कस किया कि स्ट्रिंग के हर एक करेक्टर को नंबरिंग दी जाती है, इस नंबरिंग को इंडेक्स कहते हैं और ये इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट होता है। आर ज़ीरो इंडेक्स से स्टार्ट हो रहा है और ए फ़र्स्ट इंडेक्स पे है। और इसी तरह से जीरोथ इंडेक्स पे हम टी करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है। सेकंड प्रॉपर्टी है कंकेटिनेशन। ए में हम राघव स्टोर कर रहे हैं, बी में हम एम रख रहे हैं। अब हम इन दोनों को ऐड करना चाहते हैं तो कंकेटिनेशन ऑपरेशन क्या करता है, यहाँ पे प्लस जो है कंकेटिनेशन ऑपरेटर है, ये ए स्ट्रिंग और बी स्ट्रिंग को ऐड करेगा, बी को ए के एंड में ऐड कर देगा और राघवम सी में स्टोर हो जाएगा। और इस तरह से रेप्लिकेशन प्रॉपर्टी है, ये दी हुई स्ट्रिंग को रिपीट करके दिखाती है जितनी बार हमने कहा होगा। यहाँ पे स्टार जो है वो रेप्लिकेशन ऑपरेटर की तरह इस्तेमाल हो रहा है। स्टार के बाद जो वैल्यू लिखी होगी उतनी बार स्ट्रिंग लिखी हुई आएगी। तो यहाँ पे ए हमने स्टार फाइव के साथ लिखा है तो ए यहाँ पे फाइव टाइम्स आएगा। इसी तरह इंक्लूजन प्रॉपर्टी है, इसमें इंक्लूजन का मीन है कि स्ट्रिंग जो है वो दी हुई स्ट्रिंग में आ रही है या नहीं। जैसे कि ई, ई इन राघव, तो यहाँ पे इन जो है हमें लिखना होगा, इन इंक्लूजन प्रॉपर्टी है, ई इन राघव, तो ई राघव स्ट्रिंग में नहीं है, इसलिए यहाँ पे फॉल्स आएगा। और एच राघव स्ट्रिंग में है तो यहाँ पे ट्रू आएगा। तो thanks for this session, have a nice time, bye bye.